नमस्कार, आप देख रहे हैं satya hindi डॉट कॉम। मैं हूं आपके साथ पवन उप्रेती। satya hindi डॉट कॉम में आज हम बात करेंगे बिहार की सियासत को लेकर। बिहार में विधानसभा की पांच सीटों और लोकसभा की एक सीट के लिए उपचुनाव होना है और इस उपचुनाव में ये अंदाजा लगाया जा रहा था कि जो बिहार में महागठबंधन है, भारतीय जनता पार्टी और जेडीयू की जो सरकार है वहां, उसके खिलाफ जो महागठबंधन है ये मिलकर चुनाव लड़ेगा, क्योंकि अगले साल बिहार में विधानसभा के चुनाव होने हैं और उससे पहले माना जा रहा है कि ये जो पांच सीटों के विधानसभा सीटों के लिए उपचुनाव और एक जो लोकसभा की सीट पर उपचुनाव होना है, इसे सेमीफाइनल के तौर पर लिया जा रहा है। लेकिन हुआ क्या कि वहां पर महागठबंधन दो फाड़ हो गया है। महागठबंधन के दो फाड़ होने से बीजेपी जेडीयू का जो खेमा है वहां तो खुशी की लहर है ही। एक सवाल बिहार की राजनीति में यह खड़ा हो गया है कि अगर विपक्ष इस तरह खंडित हो जाएगा और विपक्ष के सभी नेता अलग अलग भाषा बोलेंगे, अलग अलग बोली बोलेंगे, तो बीजेपी और जेडीयू को टक्कर देने वाला बिहार की सियासत में कोई दूसरा दल नहीं बचेगा। लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बताता हूं कि बिहार में किन विधानसभा सीटों और कौन सी लोकसभा सीट को लेकर उपचुनाव होना है। बिहार में समस्तीपुर लोकसभा सीट पर उपचुनाव होना है और जो पांच विधानसभा सीटें हैं उनमें किशनगंज, नाथनगर, बेलहर, सिमरी बख्तियारपुर और दरौंदा सीटें हैं जिन पर उपचुनाव होना है। अब इन सीटों पर टिकट बंटवारे को लेकर पिछले दो महीनों से रस्साकसी चल रही थी। कभी आरजेडी नाराज हो जाती थी, कभी कांग्रेस नाराज हो जाती थी। इसके अलावा जो इसमें महागठबंधन में बाकी दल हैं, जिसमें उपेंद्र कुशवाहा जो पूर्व केंद्रीय मंत्री थे, पहले एन डी ए के साथ थे, बाद में वो महागठबंधन के साथ आ गए। उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी राष्ट्रीय लोक समता पार्टी, उनकी भी अपनी मांग थी। और इसमें दो दल और शामिल हैं, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा जिनकी पार्टी है पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी, और विकासशील इंसान पार्टी उसके जो नेता हैं मुकेश सहनी। ये लोग, ये दल इस महागठबंधन में शामिल थे। इनके बीच कई दौर की बातचीत चली और इन्होंने कोशिश की एक आम राय बनाने की, लेकिन आम राय नहीं बनी और आरजेडी और कांग्रेस ने अपने आप को ज़्यादा हिस्सेदारी की बात कही और कांग्रेस ने तो अपने कैंडिडेट पहले घोषित कर दिए। उसके बाद आरजेडी भी अलग हो गई। हम और जो ये हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा है, जिसे वहाँ हम कहा जाता है, हम और जो वी I P है उन वो भी इस रुख से, तेजस्वी यादव के रुख से बहुत नाराज हुए और हालात यहाँ तक पहुँच गए कि जीतन राम मांझी ने और मुकेश सहनी ने यह आरोप तक लगा दिया कि क्योंकि आरजेडी के जो नेता हैं तेजस्वी यादव, तेजस्वी यादव के खिलाफ सीबीआई आय से अधिक मामले की की जांच कर रही है और इस वजह से वो बीजेपी को बचाने की कोशिश कर रहे हैं या बीजेपी का साथ दे रहे हैं। महागठबंधन के लिए इससे खतरनाक बात और हो नहीं सकती। और जो उपेंद्र कुशवाहा हैं पूर्व नेता, वो भी महागठबंधन में अब अलग थलग पड़ गए हैं। इस सब के बीच ये सवाल खड़ा होता है बिहार की सियासत में कि ऐसे में दो हज़ार बीस का विधानसभा चुनाव ये दल कैसे मिलकर लड़ेंगे। अभी भी इन दलों के जो वरिष्ठ नेता हैं, जैसे रघुवंश प्रसाद सिंह हैं आर जे डी के वरिष्ठ नेता, उनका ये कहना है कि अभी भी महागठबंधन बिखरा नहीं है और हम लोग विधानसभा का चुनाव मिलकर साथ लड़ेंगे। लेकिन ऐसे हालात में जनता के बीच में आप एकजुटता का संदेश कैसे देंगे जब आप उपचुनाव बाई इलेक्शन जैसी छोटी छोटे चुनाव में, जब जहां पर पांच सीट और एक लोकसभा सीट को लेकर आपको बंटवारा करना है, वहां पर आप में इतने ज्यादा मतभेद हैं, तो आप जब विधानसभा का चुनाव होगा बिहार में अगले साल, उसमें सीटों का बंटवारा कैसे होगा। और यहां यह भी देखने वाली बात है कि जो इस बार लोकसभा चुनाव बिहार के अंदर हुआ है, वहां पर सिर्फ एक सीट सिर्फ एक सीट महागठबंधन को मिली है। ऐसी स्थिति में तो महागठबंधन के नेताओं को और एकजुट होकर चुनाव लड़ना चाहिए था, जब उनको बिहार की चालीस में से सिर्फ एक सीट पर जीत मिली। लेकिन हुआ बिल्कुल इसके उलट है, महागठबंधन खंडित हुआ है और अब ये नेता कोशिश करेंगे कि जनता के बीच में ये बात ना जाए कि महागठबंधन खंडित हो गया, लेकिन लोग सब कुछ देख रहे हैं और दो हज़ार बीस के विधानसभा चुनाव से पहले इसको शुभ संकेत कतई नहीं कहा जा सकता। दूसरी ओर हम बात करते हैं बिहार में सत्तारूढ़ बीजेपी और जेडीयू के गठबंधन की। बीजेपी जेडीयू का गठबंधन में उनमें भी आप, आपस में दरार है और बीजेपी के कई नेताओं ने Nitish kumar के खिलाफ बोलना शुरू किया है और वो ये चाहते हैं कि बिहार में जो मुख्यमंत्री की कुर्सी है वो अब भारतीय जनता पार्टी के हाथ में आए। लेकिन Nitish kumar पूरी तरह इसे लेकर अलर्ट हैं और वो जेडीयू का जनाधार भी बढ़ा रहे हैं और बीजेपी और जेडीयू के बीच में जो एक वैचारिक अंतर है, उनकी विचारधारा का जो अंतर है, वो कई मुद्दों पर, जैसे तीन तलाक का मुद्दा है या जम्मू कश्मीर से आर्टिकल तीन सौ सत्तर को हटाने का मुद्दा है, इन इन पे इन दोनों दलों का जो वैचारिक अंतर है वो कई बार दिखाई दिया है। तो ऐसे में इनके बीच भी ये माना जा रहा है कि दो हज़ार बीस से पहले कुछ खटपट हो सकती है, क्योंकि कई बार ऐसे बयान आए हैं। जेडीयू के जो प्रवक्ता हैं पवन वर्मा, उनका भी बयान आया था कि भारतीय जनता पार्टी अगर अकेले चुनाव लड़ना चाहती है तो बिहार में लड़ ले। तो इन दलों के बीच में भी संबंध ठीक नहीं है। लेकिन यहाँ जब अपोजिशन की हालत बहुत ज़्यादा खराब है तो बिहार में एक सशक्त विपक्ष देने के लिए ये उम्मीद थी कि ये दल एकजुट होंगे, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। तो उपचुनाव में इन दलों की चुनौती आ, कहा तो नहीं जाना चाहिए, लेकिन लगता है कि समाप्त तो हो जाएगी, क्योंकि अकेले लड़ने से ताकत का बंटवारा होता है और इसका सीधा फायदा सत्तारूढ़ बीजेपी और जेडीयू को बिहार में मिल सकता है। satya hindi डॉट कॉम में आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही तमाम मुद्दों पर हम आगे भी आपसे बातचीत करते रहेंगे। एक जाने से पहले मैं एक अपील आपसे जरूर करना चाहूंगा कि आप satya hindi के फेसबुक पेज को लाइक करें, ट्विटर पर हमें फॉलो करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
satya hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।